सो एज यूजुअल दोस्तों, ये वाला जो वीडियो है ना, ये मैं हर साल के स्टार्टिंग में और कभी-कभी एंड में दोबारा बनाता हूँ और आप लोगों का इंटरेस्ट इसमें हमेशा रहता है इस टॉपिक को जानने में, the evergreen topic Intel versus AMD। आज की डेट में इस साल में अगर आप बाय करने का सोच रहे हैं अकॉर्डिंग टू करंट सिचुएशंस, आपके लिए क्या परफेक्ट चॉइस रह सकता है। और ऐसे टाइम में आज की डेट में जब मैं तुम्हें सीरियसली बताऊं तो जो पिछले कुछ सालों से AMD ने हाइप क्रिएट करी थी अपने अच्छे प्राइस टू परफॉर्मेंस की वजह से, सिर्फ उसके दम पर आज की डेट में AMD जो है बिकता हुआ आ रहा है। ऐसे टाइम पर हर एक सेगमेंट में starting from the very low segment to the mid segment and then the high end segment, आपके लिए कौन सा प्रोसेसर परफेक्ट चॉइस रह सकता है, बात करेंगे आज के इस वीडियो में डिटेल में। सो वीडियो को पूरा एंड तक देखें और कहीं मत जाइएगा। We will be right back.
आज ही बाय करें अपने लिए परफेक्ट गेमिंग या फिर प्रोडक्टिविटी पीसी। विजिट करें www.techdreams.co.in और यहां पर जाकर आप चूज कर सकते हैं हमारे प्री बिल्ट मशीन्स में से, या फिर कस्टम कोटेशंस के लिए आप हमें नीचे दिए गए कॉन्टैक्ट नंबर्स पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं Whatsapp या फिर कॉल के थ्रू। और अगर आप बाय करना चाहते हैं अपने लिए बहुत ही कमाल की प्राइसिंग पर Windows 10 का प्रो रिटेल लाइसेंस जो कि विंडोज 11 पर फुली अपग्रेडेबल है, या फिर अगर आप चाहते हैं अपने लिए माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस की प्रोफेशनल कीज बाय करना बहुत ही अच्छी प्राइसिंग पर, नीचे दिए गए वेबसाइट पर जाकर आप विजिट कर सकते हैं और आज ही ऑर्डर कर सकते हैं।
अब इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले गाइस सारे अपनी वीडियो को यहाँ पर पॉज करो और नीचे आकर सबसे पहले कमेंट सेक्शन में ये बताओ कि आपका करंट प्रोसेसर कौन सा है जो कि आप अपने सिस्टम में यूज करते हैं। मेरे पर्सनल सिस्टम्स की बात करें तो मैं एक सिस्टम में Ryzen 9 5900X use करता हूं और ये वाला सिस्टम जो मेरा प्राइमरी सिस्टम है जो आप पीछे देख रहे हैं, इसमें मैं Intel का 12 generation core i7 12700KF का यूज करता हूं। आपका कौन सा है मुझे कमेंट सेक्शन में आकर जरूर बताइएगा। अब आगे चलकर लाइनअप की बात करने से पहले कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स क्लियर करना चाहूंगा। सबसे पहला पॉइंट ये कि जिस फील्ड से मैं बिलोंग करता हूं इस फील्ड में फैन बॉय रहकर काम नहीं चलता। आपको जो चीज चल रही है और जो एक्चुअल चीज है उसकी ही बात करनी पड़ती है। जब AMD अच्छा था, AMD का प्राइस टू परफॉर्मेंस अच्छा था, तो मैंने अपनी पुरानी वीडियोस में हमेशा AMD की तारीफ करी है। जब Intel अच्छा रहा है, जिस लाइनअप में Intel अच्छा रहा है तो उसकी तारीफ करी है। तो प्लीज कोई अगर फैन बॉय जो है वो मेरी बातों से ऑफेंड हो जाता है तो I am really sorry, लेकिन स्टिल अगर कोई फैन बॉय नीचे आकर मुझे कमेंट्स में गाली देता है तो मैं तुमको पहले ही बता दूं कि मुझे घंटा कोई फर्क नहीं पड़ता तुम्हारी गाली। सेकंड चीज ये है कि हेडफोन का प्रयोग कीजिए, क्योंकि कैजुअल डिस्कशन है यार, समझ जाया करो। अब तो इतना टाइम हो गया जब मैं कैजुअली बात कर रहा हूँ तो थोड़ा चल जाता है, फ्लो फ्लो में निकल जाता है ना, तो हेडफोन्स का प्लीज यूज कीजिए, बाद में मत बोलना कि बताया नहीं था। सो स्टार्ट करेंगे दोस्तों एंट्री लेवल यानी कि लो एंड सेगमेंट से। अब यहाँ पर जो है ये बजट रहता है इस प्रोसेसर का जो कैटेगरी है, तकरीबन जब आप है दस हजार के नीचे रहकर एक अच्छा प्रोसेसर जो है वो चूज करना चाह रहे हैं, ये रहता है entry level low end segment. तो सबसे पहले AMD की ऑफरिंग्स की बात कर ले तो यहाँ पर अपने पास है Ryzen 3 3100 और Ryzen 3 3300X। अभी ऐसे प्रोसेसर्स हैं जो कि होकर भी नहीं है, पता नहीं क्यों नहीं है, और अगर कहीं है तो ऐसे गंदे प्राइस पर है ना कि मतलब सेंस खत्म हो जाता है इनका जो था। ये प्रोसेसर जो लॉन्च किए गए थे सात से नौ हजार रुपए के प्राइस पॉइंट पर, डिपेंडिंग ऑन द मॉडल, 3100 है, 3300X है, दोनों मिला करते थे। दोनों ही प्रोसेसर्स चार कोर आठ थ्रेड के साथ में आया करते थे और अमेजिंग प्रोसेसर थे टेन एटी पी गेमिंग के लिए जिस प्राइसिंग पर आया करते थे उस पर। बट आज की डेट में आपको यही 3100 जो है वो तकरीबन बारह तेरह हजार रुपए का मिलेगा, जो कि इनको बिल्कुल सेंसलेस चॉइस बना देता है। अगर आज की डेट में आप एक पीसी बिल्ड बनाने जा रहे हैं, एंट्री लेवल पर ही सबसे ज्यादा मिस्टेक्स होती हैं। अगर आपका बजट जो है दस हजार से नीचे है, प्लीज अपने बजट को एक्सटेंड कर रहे हैं तो 3100 और 3300X बारह तेरह हजार रुपए में खरीदने की बेवकूफी बिल्कुल मत करना, बिल्कुल सेंसलेस है उस प्राइस पॉइंट पर। इसके बाद बारी आती है दोस्तों Intel की साइड की। तो Intel की साइड से एंट्री लेवल में अपने पास में जो ऑफरिंग्स अभी करंटली अवेलेबल है उनकी बात करेंगे जो इंडियन मार्केट में अवेलेबल है। टेन वन हंड्रेड एफ आपको मिल जाएगा, core i three ten one hundred F, जो कि परफॉर्मेंस में आपको thirty one hundred, thirty three hundred X के लेवल का ही परफॉर्मेंस देगा, बट आपको सेवेंटी फाइव हंड्रेड रुपीज के प्राइस पॉइंट पर मिल जाएगा। ये भी चार कोर आठ थ्रेड के साथ में आने वाला प्रोसेसर है। प्लस अगर आप चाहते हैं कि आप एक फ्यूचर प्रूफ बिल्ड बनाएं जो कि काफी बढ़कर इससे परफॉर्मेंस दे, जिसका single core multi core performance बहुत अच्छा हो, तो आप लेटेस्ट जनरेशन का जो ट्वेल्थ जनरेशन का core i three twelve one hundred F है ना, उसके साथ में जा सकते हो। ऑलमोस्ट आपको नौ से दस हजार रुपए में मिल जाएगा मार्केट में, डिपेंडिंग ऑन द प्राइसिंग. चार कोर आठ थ्रेड के साथ में ये भी आता है, बट आपको पता है कि जो ऑल्डर लेक प्रोसेसर्स हैं उनका जो single core multi core performance है उस पर काफी Intel ने आर एन डी करी है और उसको ट्वीक किया है एंड आपको बहुत अच्छा फ्यूचर प्रूफ परफॉर्मेंस मिलेगा। और मैंने काफी सारे लोग देखे जो कि अगर एंट्री लेवल कोई बिल्ड बनाकर आता है ना, तो यार देखो सबका बजट एक सेट होता है भाई। जिसने एंट्री लेवल लेना है तुम उसको ये चीज बोल के डिमोरलाइज मत करो, उसको मतलब ये हैरस करते हैं लोग। मैंने देखा कोई बिल्ड बनाया था आई थ्री के साथ या राइजन थ्री के साथ, तो कहते हैं अरे तूने इसके साथ क्या बिल्ड बना लिया, इससे तो गेमिंग हो ही नहीं सकती, इससे तो तू स्ट्रीम ही नहीं कर सकता। ऐसा नहीं है भाई, आप एक बजट के ऊपर आज की डेट में रहकर भी एक अच्छा गेमिंग स्ट्रीमिंग पीसी जो है प्रोसेसर टर्म्स में आप बना सकते हैं। आप राइजन थ्री अगर आपको सस्ते प्राइस पर मिल रहा है वो ले सकते हैं, या आई थ्री भी ले सकते हैं, उससे भी आप ten eighty P satisfactory level of gaming जो है वो कर पाएंगे। तो प्लीज अगर कोई बिल्ड बना लेता है उसको बोलकर डिमोरलाइज या पोक मत कीजिए कि तूने आई थ्री क्यों लगा लिया, तेरी तो गेमिंग होगी नहीं है, तूने राइजन थ्री क्यों लगा लिया। जमाने बदल चुके हैं, वो पुराने वाले आई थ्री नहीं आते ड्यूअल कोर वाले, थिंग्स हैव चेंज्ड. सो यहाँ पर लो एंड कैटेगरी में मेरा चॉइस रहेगा Intel, और वो वजह आपको पता है क्यों रहेगा। इसके बाद आगे की तरफ चलेंगे, अब आती है मिड लेवल कैटेगरी। अब मिड लेवल सेगमेंट जो है इसमें भी दो तरह के सब सेगमेंट्स होते हैं। एक सेगमेंट होता है लोअर मिड लेवल। अब ये लोअर मिड लेवल जो है ये वो वाला प्राइस पॉइंट है जो कि आपका तकरीबन दस हजार से बीस हजार रुपए का जो प्राइस पॉइंट आता है ना, उसके बीच में जो प्रोसेसर्स आते हैं उनको हम लोग इसमें रखते हैं। इसमें AMD की तरफ से आपके पास जो ऑफरिंग्स है वो अपने टाइम के बहुत ही हॉट सेलिंग, बहुत ही कमाल के एसकेयूज थे, जो कि है Ryzen five thirty five hundred and Ryzen five thirty six hundred. अपने टाइम पर बहुत बिके हैं ये प्रोसेसर्स जो हैं and they were awesome products इस टाइम पर लॉन्च हुए थे। बट आज की डेट में Ryzen five thirty five hundred आपको जो है बारह हजार रुपए के आसपास मिलेगा, Ryzen 5 3600 जो है आपको तकरीबन अट्ठारह हजार, एटीन थाउजेंड रुपीज का मिलेगा, जो कि इन दोनों प्रोसेसर्स को आज की डेट में मार्केट से, कंपटीशन से बिल्कुल आउट कर देता है। इसके ऊपर मैंने एक डेडिकेटेड वीडियो बनाई थी जहां पर मैंने जो आई फाइव टेन फोर हंड्रेड एफ है और जो आपका आई फाइव इलेवन फोर हंड्रेड एफ है उसके परफॉर्मेंस को Ryzen 5 3600 से कंपेयर किया था। अगर आपने वीडियो चेकआउट नहीं करी, ऊपर लिंक है डिटेल में, अगर आप इस सेगमेंट में बाय करना चाह रहे थे और इनके बीच में कंफ्यूज थे, उस वीडियो को आप चेकआउट कर सकते हैं। अब जिन्होंने ऑलरेडी लगा रखा है Ryzen 5 3600 या 3500 ले रखा है, मेरी बात से ऑफेंड मत होना, आज की डेट में भी they are good processors, decent processors आप यूज कर रहे हैं, बहुत अच्छा प्रोसेसर है, आप उसको आने वाले कई साल और यूज कर सकते हैं। बट जो भाई या जो व्यूअर्स जो हैं वो नया बनाने जा रहे हैं ना, उनको मैं कहना चाहूंगा कि अभी तुम अट्ठारह हजार रुपए देकर 3600 लोगे, वो कोई सेंस नहीं बनाता। तो इस चीज को ध्यान में रखना, क्योंकि मार्केट में जब आप जाएंगे ना तो वहां पर आपको गाइड करने से ज्यादा काटने वाले जो लोग हैं वो बैठे हुए हैं, क्योंकि लोगों को अपना स्टॉक क्लियर करना है। तो इस वजह से मैं गाइड कर रहा हूं ताकि आपके दिमाग में सब पॉइंट्स जो है वो क्लियर रहे। अभी बात आती है Intel की साइड से अपने पास में यहाँ पर क्या है। Intel की तरफ से एक तो आपको मिल जाएगा eleven four hundred F, core i five eleven four hundred F, जो कि आपको तकरीबन चौदह हजार रुपए के आसपास जो है मिल जाएगा। फोर्टीन थाउजेंड प्राइस पॉइंट के ऊपर छह कोर बारह थ्रेड के साथ में आता है। 3600 को इजी पीजी हर एक टास्क में ऑलमोस्ट बीट कर देता है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो आप जो चार पांच हजार रुपए एक्स्ट्रा 3600 के लिए दे रहे थे उनको आप सेव कर सकते हैं core i five eleven four hundred F के साथ में जाके। यहीं पर अगर आपको चाहिए थोड़े से पैसे और इन्वेस्ट हो जाए यार, बट प्रोसेसर एक ही बार में ऐसा मिले जो आग लगा दे बिल्कुल, और इस प्राइस पॉइंट के ऊपर सबसे किलर प्रोसेसर हो, तो आप ले सकते हैं जो लेटेस्ट है Intel का core i five twelve four hundred F। जो ट्वेल्व फोर हंड्रेड एफ है सेम छह कोर बारह थ्रेड्स के साथ में आता है, बट ऑल्डर लेक आर्किटेक्चर है। आपको मैंने बताया था कि काफी अच्छा single core multi core performance है। और अगर परफॉर्मेंस की बात करें तो मोस्ट ऑफ द टास्क में और most of the gaming titles में ये प्रोसेसर अट्ठारह हजार रुपए का मैक्सिमम प्राइस पॉइंट पर आता है, मतलब सत्रह से अट्ठारह के बीच में आपको मिलेगा। सत्रह अट्ठारह हजार रुपए के प्राइस पॉइंट पर आकर भी जो AMD का इससे ऊपर का, मतलब कि हायर मिड लेवल का जो Ryzen 5 5600X आता है ना, उसको भी most of the task and titles में बीट कर देता है। तो मतलब उससे सात आठ हजार रुपए नीचे आकर उसको अच्छा खासा जो है टक्कर देता है, टक्कर का परफॉर्मेंस देता है। तो अगर एक आप मैं कहूँ लोअर मिड लेवल पर इन्वेस्ट करके एक ऐसा सिस्टम बिल्ड करना चाह रहे हैं जो कि बिल्कुल फ्यूचर प्रूफ हो आज की डेट में, आई स्ट्रांगली रिकमेंड यू कि आप core i five twelve four hundred F के साथ में ही जाएं। और यहां पर भी लोअर मिड सेगमेंट में मैं Intel को फिर से विनर रखूंगा इस वीडियो में। अब इससे आगे चलते हैं दोस्तों, आ जाते हैं अपर मिड लेवल में। अब जो अपर मिड लेवल है इसकी रेंज स्टार्ट होती है इक्कीस हजार रुपए से लेकर तीस हजार रुपए का प्राइस पॉइंट जो है। इसके बीच में अगर आप प्रोसेसर जो है बाय करने का सोच रहे थे तो आप वो अपर मिड लेवल रेंज में आते हैं। यहाँ पर एक बहुत अच्छा ऑप्शन है उन लोगों के लिए जो कि अभी ग्राफिक्स कार्ड बाय नहीं करना चाहते, किसी वजह से जो है, जो आपके सामने ऑब्वियस रीजंस है, आप अभी ग्राफिक्स कार्ड में इन्वेस्ट नहीं कर सकते। ऐसे में AMD का Ryzen 5 5600G आपके लिए बहुत ही कमाल की ऑफरिंग रह सकती है। छह कोर बारह थ्रेड के साथ में आता है, ऑलमोस्ट 5600X वाला परफॉर्मेंस जो है वो आपको मिलता है, almost not exactly the same, almost 5600X वाला परफॉर्मेंस आपको मिलता है, but this is a APU, मतलब कि एक्सेलरेटेड प्रोसेसिंग यूनिट। यहाँ पर आपको सिंपली जो है एक ग्राफिक्स चिपसेट जो है, एक ग्राफिक्स चिप जो है वो इंटीग्रेटेड मिल जाती है आपके प्रोसेसर में, जो कि वेगा ग्राफिक्स है। और आप अगर अभी ग्राफिक्स कार्ड में इन्वेस्ट नहीं करना चाहते तो फॉर द टाइम बीइंग, या अगर आप करना भी नहीं चाहते तो भी एक काम चलाऊ गेमिंग एक्सपीरियंस टेन एटी पर most of the gaming titles के साथ में आपको दे देगा। आप एटलीस्ट खेल पाएंगे, आप जो है वेट कर सकते हैं इसके साथ में। इसके बाद बारी आती है उन लोगों के लिए जो कि ग्राफिक्स कार्ड लेने वाले हैं, एक full fledged gaming and streaming system बना रहे हैं, उन लोगों के लिए क्या परफेक्ट चॉइस रहनी चाहिए। तो देखो, जो मैंने इससे पिछली वीडियो बनाई थी उसमें मैंने क्लियरली 5600X को हर चीज में विनर रखा था, Ryzen 5 5600X को। और उस टाइम के हिसाब से जो कॉम्पिटिटर था उसके अगर हम पूरे कॉम्पिटिशन को एनालाइज करेंगे, 5600X was a great choice, क्योंकि पहली बात तो प्रोसेसर की प्राइसिंग बहुत अच्छी रखी गई थी, single core multi core performance बहुत अच्छा था, प्लस आप अच्छे से अच्छा ग्राफिक्स कार्ड इसके साथ पेयर कर दीजिए, इवन कि आप 3080 भी लगा लीजिए तब भी ये प्रोसेसर उस कार्ड को बॉटलनेक नहीं करता था, बॉटलनेकिंग फैक्टर नहीं बनता था। इस वजह से मैंने पिछले वीडियो में जो मैंने पिछले साल बनाया था मैंने इसको टॉप पर रखा था। बट आज के सिनेरियो के हिसाब से बात करें, आज की डेट में जैसा कि मैंने बताया, अगर आप एक i5 12400F भी बाय करते हैं वो भी इसको सिंपली जो है इजीली बीट कर देगा मोस्ट ऑफ द टास्क में। तो अभी भी जो लोग सुनी सुनाई बातें सुनकर या किसी ने, मेरे भाई ने लगाया था, मेरे दोस्त ने लगाया था, बहुत अच्छा है, किसी ने बोल दिया AMD, तो AMD लेने के Ryzen 5 5600X लेने की गलती कर रहे हैं, मत करो ये मिस्टेक। आप पैसे सेव कर सकते हैं, 12400F लेकर जो है आप उससे बेटर परफॉर्मेंस जो है पा सकते हैं। उस सेव्ड मनी को जो है आप किसी और चीज में इन्वेस्ट कर सकते हैं, आप एक्स्ट्रा स्टोरेज बाय कर सकते हैं, आप फास्टर मेमोरी बाय कर सकते हैं, एक्स्ट्रा मेमोरी बाय कर सकते हैं, इन सब चीजों में इन्वेस्ट कर सकते हैं। नाउ आई अंडरस्टैंड कि ये बातें सुनकर काफी सारे लोग जो हैं वो ऑफेंड भी होंगे। कुछ लोग हैं जो कि मतलब फैन बॉयज हैं, भक्त टाइप के लोग हैं, उनको लगेगा कि यार ये तो सारी चीजों में Intel का ही बोली जा रहा है। तो भाई देखो ऐसी बात है, जिस टाइम पर जो सेंसिबल है ना हम लोग उसकी बात करेंगे। जैसे अभी मैंने 5600G की बात करी, वो किस लिए सेंसिबल है उसका भी मैंने बता दिया, किस प्राइस पॉइंट पर कौन सा प्रोडक्ट क्यों सेंसिबल है उसकी हम लोगों ने बात करनी है। हम लोगों ने मार्केट को एनालाइज करना है, हम लोगों ने प्रोडक्ट्स को एनालाइज करना है। ब्रांड से मेरे को घंटे का कोई लेना देना नहीं है। आज Intel है, कल AMD होगा, फिर AMD होगा, फिर Intel होगा। ये ऑनगोइंग वॉर जो है टेक्नोलॉजी में चलती रहती है। तो अभी की डेट में क्या सेंसिबल है हम लोग उसके ऊपर फोकस करेंगे rather than being brand centric. And हाँ, कुछ महाशय ऐसे भी होंगे जो मुझे बोलेंगे कि तुम ट्वेल्थ जनरेशन को अभी इससे क्यों कंपेयर कर रहे हो 5000 सीरीज से। मैंने पिछली वीडियो में भी बनाया था भाई कि अभी आई नहीं है ना वो, अभी मेरे सामने जो चीज है, जो मेरे हाथों में प्रोडक्ट्स हैं जिनको मैं फील कर सकता हूँ, टच कर सकता हूँ, यूज कर सकता हूँ, उन्हीं को तो टेस्ट करेंगे ना आपस में। अब एक बात बताइए, किसी को अभी सिस्टम लेना है, सपोज कीजिए आपको सिस्टम लेना है आज की डेट में, तो मैं आपको वही ऑप्शन बताऊंगा ना जो आपके लिए अवेलेबल है, या मैं अब मेरा काम रुका हुआ है, for example I am an editor, I am a video editor, मेरा काम रुका हुआ है, मेरे को जाके बिल्ड करना है। अब मैं अब मेरे को तुम ये थोड़ी ना बोलोगे कि भाई अभी तो AMD की 7000 सीरीज आने वाली है तो उसका वेट कर ले, मेरे को चाहिए भाई। और अभी जो मेरे लिए वैलिड ऑप्शंस है मैं उनको कंसिडर करूंगा, मैं उसको कंसिडर नहीं करूंगा जो अभी लॉन्च ही नहीं हुई है। तो बी प्रैक्टिकल, थोड़ी सेंस वाली बातें किया करो, समझदार लोग। अच्छा।
अच्छा।
तो इसके आगे जो आपका अपर मिड सेगमेंट है, यहाँ पर Intel की तरफ से अपने पास में बहुत प्यारी ऑफरिंग है इस टाइम पे, जो कि है core i5 twelve six hundred K। अब अगर आप एक Z690 motherboard में इन्वेस्ट कर सकते हैं अच्छे, और आप एक आफ्टर मार्केट एयर कूलर ले सकते हैं, तो आप ये प्रोसेसर ले लीजिए, आपको इससे ऊपर जाने की जरूरत ही नहीं है। मैंने इसके ऊपर एक वीडियो भी बनाई थी डेडिकेटेड, जिसका लिंक आपको ऊपर मिलेगा। अगर आप इसके बारे में डिटेल में जानना चाहते हैं उस वीडियो को जरूर चेकआउट करना, उसमें हर चीज डिटेल में है, gaming benchmark, streaming benchmarks, every single thing, उसको देख लेना जाकर। अगर आप आज की डेट में एक गेमिंग स्ट्रीमिंग सिस्टम बनाना चाहते हो, टेन एटी पर आपको गेम एंड स्ट्रीम करना है, कोई भी गेम, आप यहाँ पर आकर थम जाइए, इससे ऊपर आपको जाने की जरूरत नहीं है। मैंने बहुत सारे बच्चे देखे हैं जो कि जिद करते हैं अपने माँ बाप से कि मेरे को तो आई सेवन या आई नाइन या Ryzen seven, Ryzen nine base system ही चाहिए। क्यों भाई? मुझे स्ट्रीमिंग स्टार्ट करनी है। तुम्हें जरूरत नहीं है अभी उसकी। और जो ट्वेल्व सिक्स हंड्रेड के है ना, इसका कोर थ्रेड काउंट भी बढ़ा दिया गया, इसमें हाइब्रिड आर्किटेक्चर जो है Intel का यूज किया गया। मैंने सारी बात करी थी डिटेल में, वो वीडियो को चेकआउट कर लेना। इसका जो परफॉर्मेंस मैं आपको मोटा मोटा बताऊं ना, तो मेरा ten nine hundred K core i nine ten nine hundred K जितना परफॉर्मेंस देता था ना, ये ट्वेल्व सिक्स हंड्रेड के ऑलमोस्ट उतना ही परफॉर्मेंस जो है उससे कम प्राइस पर दे देता है। तो this is a very very good processor. अगर आप आज की डेट में एक ten eighty P gaming streaming system बनाना चाहते हैं, यहाँ पर आकर थम जाइए। खासकर मैं उन बच्चों से कह रहा हूँ, फिर से कह रहा हूँ, जो लोग मम्मी पापा के पैसों से जिद कर कर एक सिस्टम बना रहे हैं। पैसा कमाना भाई बहुत मुश्किल है, जब तुम कमाओगे तुमको समझ में आएगा। तो उनके हार्ड अर्न्ड मनी की रिस्पेक्ट कीजिए, उनको जबरदस्ती फोर्स मत कीजिए कि मुझे इससे भी हाई एंड मशीन लेकर दो। और बाकी जो भाई खुद अर्न कर कर पैसा कमा रहे हैं, तुम्हारे लिए रिस्पेक्ट है। मुझे पता है कि तुमको पैसे की वैल्यू अच्छे से पता है और तुम चीजों को अच्छे से एनालाइज करके ही बाय करोगे, तो मुझे दोबारा वो चीज बोलने की जरूरत नहीं है तुम्हारे केस में। सो अगेन ये वाले सिनेरियो में अगर आप ग्राफिक्स कार्ड नहीं लेना चाह रहे हैं, आप जो है एक एपीयू बेस्ड पीसी बिल्ड बनाना चाहते हैं, तो मैं AMD को विनर यहाँ पर करा दूंगा। आप Ryzen 5 5600G के साथ में जा सकते हैं। बट अगर आप एक हायर मिड लेवल पीसी जो है वो बिल्ड करना चाहते हैं फॉर गेमिंग, स्ट्रीमिंग और एनी अदर थिंग, तो मेरे लिए Intel विनर रहेगा। ट्वेल्व सिक्स हंड्रेड के को मैं यहाँ पर विनर रखूंगा इस कैटेगरी में। सो इसके बाद आ जाती है दोस्तों कैटेगरी जो कि है हमारी आखिरी कैटेगरी, जो कि है हाई एंड प्रोसेसर्स की। अब यहाँ पर हाई एंड प्रोसेसर्स भी हैं, ये भी दो सब कैटेगरीज में डिवाइडेड है। एक आपके जो है हाई एंड प्रोसेसर्स वो आपके सेवन सेगमेंट वाले हैं, जहां पर आकर मोस्ट ऑफ द लोगों का काम जो है वो आज की डेट में पूरा हो जाता है। लेकिन इसके बाद भी कुछ एंथुसियास्ट लेवल ऑफ पीपल है, कुछ ऐसे हैं जिनको एक्चुअली उसकी जरूरत होती है और कुछ ऐसे हैं जिनको शो ऑफ के लिए, सिर्फ दिखावे के लिए चाहिए। वो लोग जाते हैं नाइन वाले सेगमेंट की तरफ। तो पहले सेवन वाले सेगमेंट की बात कर लेते हैं। अभी सेवन वाले सेगमेंट में अभी भी AMD की तरफ से Ryzen 7 3700X आता है, जो कि मैंने पिछले वीडियो में ही बता दिया था, पहले ही आउट ऑफ कॉम्पिटिशन हो चुका था। उससे बेटर मैं प्रेफर करता था कि इंसान जो है वो Ryzen 5 5600X ले, तो उसके बारे में दोबारा बात करके कोई फायदा है नहीं। 3700X is already out of competition and quite outdated. अगर आप आज की डेट में 3700X बाय कर रहे हैं, आपको अपनी चॉइस को रिकंसिडर करनी चाहिए, नहीं है आज की डेट में परफेक्ट चॉइस। इसके बाद में अपने पास में एक एपीयू आता है AMD की तरफ से और, जो कि है Ryzen 7 5700G, which is a senseless APU. अगर आप एक एपीयू बाय कर रहे हैं 5600G पर रुक जाइए, वो आपके लिए बहुत है। 5700G पर आके आपको कोई एडेड एडवांटेज जो है उस प्राइस पॉइंट जितना वो नहीं मिलने वाला, तो इस वजह से 5700G भी मेरे लिए सेंसिबल चॉइस नहीं है। इसके बाद नेक्स्ट आता है Ryzen 7 5800X, जो कि बहुत कमाल का प्रोसेसर है। मैंने पर्सनली बहुत लंबे टाइम तक इस प्रोसेसर को अपने पर्सनल पीसी में यूज किया है। बट आपको बता दूं कि अगर परफॉर्मेंस टर्म्स में बात करेंगे तो ऑलमोस्ट हर चीज में जो core i five twelve six hundred K है जिसकी हमने पिछले सेगमेंट में बात करी, वो इसको बीट कर देता है और इससे सस्ता आता है ओवरऑल। तो इस वजह से फिर से प्राइस टू परफॉर्मेंस की वजह से इस प्रोसेसर की भी आज की डेट में मिट्टी पलीद हो जाती है। इससे पहले तक मैं इसको बहुत प्यारा प्रोसेसर मानता था, बट अगर करंट सिनेरियो की बात करें मिट्टी पलीद है इसकी भी। तो अगर 5800X बाय करने का आप विचार बना रहे थे, 12600K ले लो, ज्यादा बेटर रहेगा, सस्ते में इससे अच्छा परफॉर्मेंस आपको जो है मिल जाएगा। Intel की तरफ से ऑन दी अदर हैंड यहाँ पर अपने पास आता है core i seven twelve seven hundred K and K F, जो कि मैं खुद यूज करता हूँ। जब से मैंने प्रोसेसर लगाया है मेरी जिंदगी बल्ले बल्ले हो चुकी है। मेरी जो वीडियोस हैं इतनी फास्ट रेंडर होती हैं, फोर के वीडियोस, मेरा गेमिंग में मुझे मजा आ जाता है, एफपीएस में कोई जो है कमी मुझे महसूस नहीं होती। बहुत अच्छा प्रोसेसर है। ये भी हाइब्रिड आर्किटेक्चर पर बेस्ड है। यहाँ पर आपको जो अपने परफॉर्मेंस कोर्स और अपने जो एफिशिएंट कोर्स हैं वो दोनों मिलते हैं, जिसके बारे में ऑलरेडी हम लोग बात कर चुके हैं। तो अगर आपका इतना बजट है, ये जो प्रोसेसर है तकरीबन इसकी जो रेंज है thirty six to forty thousand के बीच में जो है ये मिलता है। इस प्रोसेसर की जो प्राइस रेंज है तकरीबन 34 से लेकर 38,000 के बीच की है, जो के एफ वाला है। तो इतना अगर आपका बजट है और आप एक अच्छा Z six ninety motherboard, एक आफ्टर मार्केट एयर कूलर जो है या after market liquid cooler use कर सकते हैं, गो विद 12700K या 12700KF, अमेजिंग परफॉर्मेंस आपको मिलेगा। और इनफैक्ट अगर आप एक प्रोफेशनल स्ट्रीमर भी हैं और इनफैक्ट अगर आप एक प्रोफेशनल गेमर या स्ट्रीमर भी है ना, तो भी आप इसको चूज कर सकते हैं। इससे ऊपर जाने की आपको भी सही में कोई जरूरत नहीं है। अच्छा, अब इसके बाद आ जाते हैं बिल्कुल high end desktop grade CPUs, जो अपना फाइनल बिल्कुल सेगमेंट है जो आता है। अब ये वाले जो प्रोसेसर्स हैं मोस्ट ऑफ द पीपल सिर्फ शो ऑफ के चलते या कुछ हद से ज्यादा फ्यूचर प्रूफ हमारा सिस्टम रहे ये सोच कर ले लेते हैं, बट कुछ लोगों को एक्चुअली में इनकी जरूरत होती है। जैसे कि कुछ प्रोफेशनल्स हैं जिनको बेंचमार्किंग करनी होती है, जो कि प्रोफेशनल रिव्यूअर्स हैं, उनके करंट हार्डवेयर जो है, जो अपकमिंग न्यू लेटेस्ट हार्डवेयर है वो बॉटल नेक ना करे, इसके चलते इन प्रोसेसर्स की उनको जरूरत पड़ती है। या कुछ क्रिएटिव प्रोफेशनल्स हैं जो कि बहुत ही स्ट्रॉन्ग रेंडर्स करते हैं या जिनका थ्री डी वर्कलोड है बहुत ज्यादा, ऐसा वर्कलोड जिसमें एक्चुअली उतनी कॉम्पिटिशनल पावर की जरूरत है, उनके लिए जो ये वाला सेगमेंट है वो परफेक्ट रहता है। यहाँ पर AMD की तरफ से हम लोगों के पास में है Ryzen 9 5900X and Ryzen 9 5950X, दोनों ही अमेजिंग प्रोसेसर है। 5900X जो है 12 कोर 24 थ्रेड के साथ में आने वाला एक बीस्ट लेवल प्रोसेसर है। वहीं 5950X जो है वो आपका 16 कोर 32 थ्रेड के साथ में आने वाला 20 लेवल का प्रोसेसर है, जहां पर भी इतने कोर थ्रेड्स की आपको जरूरत पड़ने वाली है। ऑब्वियसली ये प्रोसेसर जो है डेफिनेटली शाइन करेंगे वहां पर। बट यहां पर अभी Intel ने जो अपना लेटेस्ट कोर i9 12900K है उसको रोल आउट कर दिया था, जो कि अगेन वही हाइब्रिड आर्किटेक्चर पर बेस्ड है। एंड अगर हम लोग सिंगल कोर स्कोर्स की बात करें तो बहुत बुरी तरह दोनों ही प्रोसेसर्स को 5900X और 5950X को बीट कर देता है। यहाँ की मल्टी कोर स्कोर्स में भी मोस्ट ऑफ द एप्लीकेशंस में 12900K 5950X तक को सरपास कर जाता है। और ये मैं आपको ऐसी बस बोली सुनी बातें नहीं कह रहा, ये सब फैक्ट्स हैं। अगर आपको लगता है कि मैं किसी भी सेगमेंट में मजाक कर रहा हूं ना, उन दो प्रोसेसर्स का ही आप नाम यूट्यूब पर डालिए, उनके जो बेंचमार्क्स हैं, जो एक्चुअल बेंचमार्क्स हैं, उनको चेक कर लीजिए, आपको आइडिया हो जाएगा कि मैं हर एक बात जो बोल रहा हूं उसमें सेंस लाए करता है, मैं हवा में बातें नहीं कर रहा बैठकर इधर। सो अगेन मेरे लिए अगर कोई बिल्कुल हाई लेवल सेगमेंट में जो है बिल्ड करना चाहता है, 12900K is your go to choice. आपको आज की डेट में इसी प्रोसेसर को चूज करना चाहिए। Intel ने हाल ही में बोली थी ये चीज कि This is the world's strongest gaming processor period. And in fact अगर आप प्रोडक्टिविटी की भी बात करेंगे तो भी आज डेट में मोस्ट ऑफ द एप्लीकेशंस में this is actually the strongest processor. तो ये वीडियो बनाने का मकसद सिर्फ इतना ही था कि सुनी सुनाई बातों में सिर्फ हवाबाजी में चलकर अपना सिस्टम मत बिल्ड कीजिए। अगर आप कंफ्यूज्ड हैं, आपको अभी भी वीडियो के बाद में लगता है कि शायद मैंने कुछ गलत बोल दिया है, शायद मेरी बातों से आपके फैन बॉयज्म को ठेस पहुंच गया, तो आप उन दो प्रोसेसर्स के मॉडल्स को जो है कंपेयर कर सकते हैं, खुद जाकर बेंचमार्क्स को चेकआउट कर सकते हैं। बहुत सारे तो ऐसे भी हैं जिनको मैंने भी कंपेयर कर रखा है, मैंने भी एक्चुअली में बेंचमार्क कर रखा है। जिन जिनको किए उनके वीडियो के लिंक्स आपको ऊपर मिल जाएंगे, उनको आप देख सकते हैं। सो सॉरी गाइस, जो कैमरा की बैटरी है वो बोल गई, वो जवाब दे गई एंड हम लोग बहुत हरी में हैं, तो मैं दोबारा से चार्ज करके नहीं बना सकता, तो इस वजह से थोड़ा सा सह लो, ये फोन से जरा आखिरी का फुटेज ले रहा हूँ। तो पहली बात तो कि मैं वीडियो बनाने का मेन मकसद क्या था। अब देखिए, कई सारे जो लोग हैं वो सुनी सुनाई बातों में आकर जो है परचेज कर लेते हैं। जैसे किसी ने बोला कि भाई मैंने तो Ryzen five fifty six hundred X लगाया था, तू भी लगा ले, बहुत अच्छा है, सबसे बेस्ट परफॉर्मेंस है, AMD बहुत अच्छा है। ये सुन सुन के लोग जो है ना ज्यादा इन्फ्लुएंस होते हैं रादर देन कि उनको खुद पता हो। और मैंने फिर से बोल रहा हूँ, अगर तुम्हें लगता हो कि मेरी बातों में सेंस नहीं है, मैं बायस्ड होकर बात कर रहा हूँ, तो आप हर एक प्रोसेसर जिसको मैंने आपस में कंपेयर किया है उनको सिंगल सिंगल उनका नाम डालकर यूट्यूब पे आप उनके जो लाइव बेंचमार्क्स है उनको देख सकते हैं, आपको आइडिया हो जाएगा कि जो मैं कह रहा हूँ उस बात में सेंस है या नहीं है। तो जब भी आपने प्रोसेसर चूज करना है हमेशा इस तरीके ही चूज करना है। सबसे पहली चीज कि आपका वर्क पर्पस क्या है, आपका जो काम है वो आपको करना क्या है। सेकंड थिंग इज आपका बजट कितना है और जो बजट है उसमें क्या क्या अवेलेबल ऑप्शंस हैं। और ऐसा तो नहीं है कि जो आप सोच रहे हैं लेने का उससे कम में आपको सेम परफॉर्मेंस मिल रहा हो, इस चीज को मेजर चेक करना जरूरी रहता है। और अगर आपके मन में ऐसा कोई भी डाउट था, I am pretty sure कि इस वीडियो को देखने के बाद में मैंने हर एक प्रोसेसर का आपको आपस में बता ही दिया क्या किससे बेटर है, क्या क्या अवेलेबल ऑप्शंस है, क्या क्या ऑफरिंग्स है दोनों ब्रांड्स की तरफ से। और ये चेंज होता रहता है टाइम के साथ साथ। ऐसा नहीं है कि आज की डेट में अगर मैं आपको बताऊं तो आज की डेट में I can tell you without any doubt, without any second thoughts कि हाँ, Intel अभी बैडली डोमिनेट कर रहा है। अब AMD के 7000 सीरीज आने के बाद में ये सेम रहेगा या नहीं रहेगा वो आने के बाद में पता चलेगा, क्योंकि देखिए टेक्नोलॉजी का जो वॉर है, this is a never ending war. कभी Intel आगे होगा, कभी AMD आगे होगा। ऐसा नहीं है कि हमेशा एक ही ब्रांड के प्रोडक्ट्स अच्छे रहेंगे। हो सकता है कभी किसी टाइम पर कुछ प्रोडक्ट्स में, मतलब कि कुछ सेगमेंट्स में जो है AMD की ऑफरिंग ज्यादा बेटर हो, कभी किसी सेगमेंट में Intel की ऑफरिंग ज्यादा बेटर हो, तो वो हम टाइम बाय टाइम बात करता रहेंगे। बट आज की डेट में, अभी की डेट में अगर आप बाय करते हैं, सभी ऑफरिंग्स का मैंने आपको बता दिया है क्या किसके कॉम्पिटिशन का है और क्या किससे बेटर है, हमने सारी बात कर ली है। आपको किसी भी चीज में फिर भी डाउट है, आप मेरे साथ अपना फीडबैक शेयर करना चाहते हैं, अपना सजेशन शेयर करना चाहते हैं, you are welcome in the comment section, वहां पर आकर आप कर सकते हैं। और एक चीज और बताता हूं कि ये वीडियो मैंने इसीलिए बनाई है क्योंकि मुझे मेरी टीम में बहुत सारे कस्टमर्स के कॉल ऐसे आते हैं जो कि इस चीज से अनअवेयर होते हैं। मतलब फॉर एग्जांपल मैं आपको बताता हूँ, रिसेंटली एक क्लाइंट ने कॉल किया था, उन्होंने मुझे बोला कि मुझे Ryzen five fifty six hundred X चाहिए, मेरा बजट इतना है। अब उनके बजट में वो नहीं आ रहा था, उनका बजट इतना था कि उनका कोर आई फाइव लग जाए ट्वेल्व फोर हंड्रेड एफ। तो मैंने उनको सजेस्ट किया, सर आप ट्वेल्व फोर हंड्रेड एफ ले लीजिए, आपको ऑलमोस्ट वही परफॉर्मेंस मिलेगा और सस्ते में भी आ रहा है। तो उसने, कस्टमर ने बदतमीजी करनी स्टार्ट कर दी सेल्स टीम के साथ में, ये बोलकर कि आई फाइव दे रहा है मेरे को, पागल समझा तूने ये वो।
तो भाई आई फाइव दे रहा है, बट वो आई फाइव किस जनरेशन का है, उसका परफॉर्मेंस कैसा है और जो आप मांग रहे हैं उसके मुकाबले कैसा है, वो चीज जानना बहुत जरूरी है गलत बोलने से पहले। तो इसीलिए मैं मेजरली ये वीडियो जो है मैं बना रहा हूँ, उसका रीजन यही है। और बस यही था, बहुत ज्यादा बोल दिया, कैजुअल सा वीडियो था। वीडियो आपको पसंद आया तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें, ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को और बेल आइकन को भी, ताकि आपको मेरे वीडियो का नोटिफिकेशन आए सबसे पहले। तो मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में, टिल then cheers.